दोस्तों अगर आप केल राहूल को एक बैतरीन खिलाडी माते हैं तुमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीज़ेगा चलिए दोस्तों आपको इस रोमांचक मुकाबले की हाईलाइट्स के बारे में बताते हैं लेगर उसे पहले राहूल तुरबाडी और केल राहूल में कौन है शांदार पहतरीन बल्लेबाज इस बात का जवाब होए निचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर दीजेगा दोस्तों आईपिल का बारवा मुकाबला दो खतरनाक टीम लखनाओ और हैदराबाद के बीश में खेला गया इन दोनों टीमों के बीश में आपस में पहला मुकाबला खेला जा रहा था और हैदराबाद के कप्तान केन विलियमसन ने टॉस जीत कर गेंदबाजी करने का फै क्विंटन डिकॉक आए और इन दोनों किलाडियों ने लखनव की टीम को बहुत ही बहतरीन उम्मीद दिखाई थी क्विंटन डिकॉक जो की पिछले मैच की हीरो रहे और उन्होंने अपने विकेट दूसरी ही ओवर में एक रन बनाकर वाशिंटन सुंदर को दे दिया जिसके बल्ले बाजी के लिए मनीश पांडे आये जिन्होंने अपनी ताबर तोड बल्ले बाजी शुरू कर दी लेकिन पाच में ओवर में रुमानिया शफट के हाथ 11 रन बनाकर आउट हो गये और टीम के 3 विकेट 27 रन पर 5 ओवर में ही गर गये जिसके बाद बल्ले बाजी करने किये काफी शांदार साजिदारी रही और जिसमें 10 वे ओवर में ही दोनों बल्ले बाजों ने 3 चौके के 7 और 1 चौके की मदद से 20 रन बढ़ोरे और 14 वे ओवर में 2 चौके और 1 चौके की मदद से 16 रन बढ़ोरे तो वही 15 वे ओवर में दीपा खुड़ा ने अपना दिश्र तक पूरा कर लिया और बल्ले बाजी करने आए पिछले दो मुकाबलों के हीरो और युवा के लाड़ी आयूश और उन्होंने आते ही अपने शुरुवात चौके के साथ कर दी और वहीं 17 वे ओवर में दोनों बल्ले बाजों ने मिलकर दो चौकों के साथ एक चौके और इसी ओवर में तीन गेंदों पर 6 रन बनाकर नटराजन के शिकार हो गए और बल्ले बाजी के लिए जेसन हुलडर आये और अंतिम ओवर में जेसन हुलडर और आयूश ने शानदार बल्ले बाजी दिखाई और 17 रन अंतिम ओवर में आये और पारी की अंतिम गेंद पर और रटराजन ने दो दो विकेट हासिल की और जिसके बदलत लखनौ की टीम 179 रन 7 विकेट के दुसान पर बना पाई और 170 रनों के लक्ष का पीछा करने के लिए केन विलियमसन और अभिशेक शर्मा ओपनिंग करने के लिए आए हैदरबाद की दरफ से और इस लक्ष का पीछा करने के लिए दोनों ही बल्ले बाजों को समभल कर बल्ले बाजी करनी थी लेकिन उमीदों पर पानी फेरते हुए कप्तान केनी विलियमसन चौधे ओवर में विश्वास दिखाया और विश्वास के तोर पर उन्हें खरीदा और वहीं पावर प्ले के अंतिम ओवर में अवेश खान ने अभिशेक शर्मा को ग्यारा गेदो पर दो चौके की मदद से तेरा रन बना कर आउट कर दिया और बल्ले बाजी के लिए एड़म मार्करम को भ और बल्ले बाजी के लिए वेस्ट इंडीस के विसफोटक बल्ले बाज निकोलस पूरन आए और जिनसे हैदरबाद की टीम को बहुत ही जादा उम्मीद थी क्योंकि ये दुनिया के तेज तर्रार बल्ले बाजों में से एक मालने जाते हैं लेकिन दूसरी तरफ कुडाल प पकाबले में तेज तर्रार बल्ले बाजी करते हुए टीम को कम अंतर से हार का सामना करवाया था और 17 वे ओवर में हैदरबाद की टीम का स्कोर 137 रन पर 4 विकेट की नुक्सान पर हो गया था और इसके बाद हैदरबाद की टीम को 18 गेदों पर जीत के लिए 33 रनों की और इसके बाद बल्ले बाजी करने आए अब्दुल समद को बिना खाता कोले ही बेज दिया और अब बल्ले बाजी के लिए रोमानिया स्विफर्ड मैदान पर आए और अब 6 गेदों पर जीत के लिए 16 रनों की आवशकता थी लेकिन अंतिम बोबर में जैसन होल्डर ने प को 157 रन 9 विकेट के नुकसान पर रोग दिया और जिसमें सरवाधिक आवेश कान ने चार जेसन होल्डर ने तीन कुडाल पंडया ने दो विकेट आजल की और मुकाबले को 12 रन से लखनों की टीम जीत गे तो दोस्तों इस मुकाबले में किस किलाडी ने सर्वस्ट रिश् इस बात कर जवाब में इसे कॉमेंट सेक्शन में जरूर दीजेगा और ऐसी ही कबरों के लिए सब्क्राइब कीजिए मारे की टोप चैनल को दन्यवाद